लमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त रोईताश यातव बात करेंगा आरिवाई गवर्नर साब की कियोंको नोंने फिर से एक ऐसा नेगेटिव वगता बहुत अखर नेगेटिव तो उनका हमेशा से रहा है लेकिन आपके पास ये ख़वर पहुचानी भी जरूरी है क्योंके भाई अब नेगेटिव जो ची चले वो भी आपके समझ में आनी चाहिए ना पता चलना चाहिए और मैं इसको और जोड़के आपको थोड़ा सा दिखाऊंगा कि इसका नेगेटिव इंपेक्ट थोड़ा सा कहां जा सकता है ये भी एक वीडियो अभी सोचल मीडिया पे वाईरल हो रहा है और हमार एक यूटूबर भाई नहीं सेयर किया है तो मैं ये आरगई गवरनर साब के जो बयान है वो आपको कुछ थोड़ा सा संचिब में बता देता हूँ उन्होंने बहुत क्लियर कट कहा कि हम टेकनोलोजी का तो सपोर्ट करते हैं टेकनोलोजी जस लाइक ब्लॉक्चेन लेकिन क्रप्टोकरंसी प्लस उसमें जो ट्रेडिंग है उसको तो बिलकुल भी नहीं चाते हो तो 100% वेन होना चाहिए और खास कर ट्रेडिंग को तो उन्होंने 100% गेंबलिंग का है कि यह तो गेंबलिंग है सरासर और हम अपने देश में गेंबलिंग को तो बिलकुल नहीं चलने देंगे साब यह कुछ पूरे उनके जो बोला है उन्होंने उसका मैंने एक संचेब में आपको बता है उनकी तो यह पूरी की पूरी एक तरह से मंसा है जो उन्होंने किलियर कट कहा यहां पर आ गई है फ्यूचर ट्रेड वाली बात तो वही मैंने का रहा है फ्यूचर ट्रेड बाकई में जुआ है मैं भी इसके खिलाप हो फ्यूचर ट्रेड नहीं होना चाहिए बाकी सब कुछ ठीक है करप्टो में करप्टो करेंशी ठीक है ब्लॉक्चेन सही है कोई दिक्कत नहीं है सब कुछ ठीक है future trade 100% जुआ है केवल जुआ है केवल स्पेकुलेशन है आपको एगर एक इब नहीं हो रहा है तो यह देखिए यह आर बेई गवरनर साब ने क्या कहा है आप खुद सुन लीजिए थाय हैं लिए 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 लुट लाय हैं अब लीज तो एक इस अंदॉट सुन वह जाय है व्यू र मैं विएवयरशन विए मैंद वह ब लिए यह,ंजिए लिए बीवल बूटि अधिए लेखिन लिए वार बात्रू लीजिए आर इन व दो लाई गंपलिग लाई तो ए्ट and lay down the rules for gambling but that's not a financial product so therefore crypto masquerading as a financial product or a financial asset is a completely misplaced argument and the bigger more macro reason for what we are saying is that you see crypto so-called crypto assets or cryptocurrencies have the potential you know they have the characteristics of becoming a means of exchange and most of it is dollar denominated so if you allow it to grow assume a situation where 20 percent of our transactions in the economy 20 percent i'm mentioning an ad hoc number 20 percent of the transactions in the economy is taking place through cryptos which are not issued by the central bank it is issued by private companies which are placed all over the world the reserve bank being the monetary authority of the country as the central bank will lose control over the money supply in the economy we will lose control over 20 percent of the transactions in our economy it will lead to a dollarization of the economy and please believe me these are not empty alarm signals or empty you know i'm getting this can happen one year ago in the reserve bank we had said that this whole thing is likely to collapse sooner than later and if you see the developments over the last one year climaxing in the ftx episode i think i don't need to add anything more you have got the price of this one your train of the trade इकिर पेर्यर्यापे बहुत और बो बोटे ARE हम तो यार कोई premium group नहीं चलाते क्या जरूवत है premium group चलाने की भाई वो कहते हैं कि समाज सेवा करने के लिए जिगरा बड़ा होना चाहिए तो ये समाज सेवा है जो हम छाती ठोक के देते हैं premium group अलग कोने में ले जाके नहीं चलाते और नहीं किजी को अलग बिठा के कुछ ये देते का आपको हम अलग से hint देंगे जो बोलेंगे जैसा बोलेंगे आपके सामने बोलेंगे हुटा ठोक के बोलेंगे तो भाई ये समाज सेवा हरे की बसकी नहीं है सब पैसे के लिए हैं बैठे हुए हैं प्रीमियम अलग से टेली करम गुर्फ बना दिया उसको जोइन कर लो एतने डॉलर पे करो क्यों भाई अपनी जो नॉलिज है उस पर दम नहीं है क्या उस पर दम रखो ना साब सिधी बात आप आ जाते हैं फुचर ट्रेड कनाडा ने बिल्कुल बंद कर दिया क्यों बंद कर दिया भाई अगर अच्छा था तो चालू रखना चाहिए था कौन कंट्री ऐसा है जो अपने पुब्लिक का बुरा नहीं चाहेगा कनाडा ने बिल्कुल अपने बंद कर दिया यही है कि यहां कुछ नो कुछ गड़़ड है दूसरा साथ देश और भी ऐसे हैं जो फ्यूचर ट्रेड को बंद करने के वारे में चर्चा कर रहे हैं अब देखे मैं पहले से नाम बताऊं और बाद में उन्होंने न किया तो ठीक नहीं है लेकिन मैं आपको बहुत क्लियर कर बदा रहा हूं कि साथ देश हैं जो फ्यू ट्रेडिंग करने वाले उनको बुरी लगेगी लगे यार क्या परक पड़ता है हम जो इन्वेस्टर है उसके वारे में सोचते हैं इन्वेस्टर ज्यादा है ट्रेडिंग करने वाले इतने हैं इन्वेस्टर इतने हैं तो हम इतने के वारे में सोचते हैं इतने के वारे में ने कहीं ने कहीं थोड़ा सा दिल दुख्णा दिया यही कहेंगे भाई अब उसकी वज़े क्या है देखिए अगले महिने में यारी के फरवरी में G20 की मीटिंग होनी है मैंने आपको एक वीडियो में पूरी की पूरी आपको सारी डेट बताए थी कप-कप कौन को सी यानि RBI गवर्नर्स जो है ठीक है उनके सब आके उनके आमने सामने सारी बात होनी है तो भाई वापर अपने ये RBI गवर्नर्स ससी कांदास जी भी होंगे अब जब यार जिसकी प्रेसिडेंसी है यानि कि इंडिया के पास है उन्हीं का RBI गवर्नर्स जब इस तरीके से बो रख्षता है उसी का गवर्नर यह कहता है कि यह सब गैंबलिंग है इसको बैंड कर देना चाहिए तो देखिए एक परसेंट मान के चलिए हम कहता है चलो 99% मोदी जी पॉजिटिव है अभी बीचे मोदी जी का भी एक काफी अच्छा वायरल हो रहा था वीडियो जैसे मोदी पर्फिए अच्छी एन वह चीजए लोग नहीं देख पा रहे केवल और केवल वह चीज़ दिखाई दे रहेंगे और खासकर वो चीज़ें ज्यादा हाइलाइट भी हो जाती हैं खासकर जब और गवर्नर जैसे बड़े ओधे पर बैठे हुए लोग बोलते हैं तो बात है सारी यहां पर घूम के आती हैं अब आती क्यों क्यों क्योंको बहुत से लोग इसमें लॉस खाके बैठे हैं अभी इतने सारे इवेंट हुए कौन से लॉस वाले सारे कोई यहां हैक हुआ कोई क्रप्ट हुआ कोई डूब गया यह सब क्या था यह सारे ऐसे इवेंट थे जिन्होंने इस क्रप्टो कंशी को हाइलाइट कर दिया वो भी किसमें नेगेटिब बे आएगा अब कितना क्या पॉजिटिव होता है यह जो जी टूइंटी की मीटिंग होगी उसमें पता चलेगा तो चलिए जो भी है फिर मिलते हैं नई अपडेट के साथ नमस्कार